इस वीडियो को लाइक करें, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर, बैल आइकन ज़रूर पेज करें क्या मनमाफिक फंड देने वाला प्रत्यासी नहीं मिला था? कौन है जिम्मेदार बस्पा जिलाद्यश जबाब दे पंचाई चुनाव में बवार्टी को मिलीगी करारी हार के बाद बवजन समाज पार्टी के पूट जिलाद्य अजिर्श कुमार भार्ती सोचल मीडिया को हतियार बना कर बस्पा को जिंदा करने की मुहिम छेट दी है में इन दिनों सोसल मीडिया पर बवज़न समाज पार्टी फरुकवाद के लापर भाहिवा गलतियों से परदा उठाने में लगे हुए हैं इसी बीच आज उन्होंने बसपा मुख सेक्टर प्रवारी सिफकुमार गौतम पर निसाना साधा है मिना गौतम के वल 248 बावर पाकर केरवे स्थान पर नहीं उन्होंने पार्टी पर आरोप भी लगाया है क्या बलपर प्रतम 6 से मनमापित फंद देने वाला प्रत्यासी नहीं मिला था तो फिर क्या मजबूरी में मिना गौतम को चुनाय ललाया गया आपको बताते चलें इसी सीट से बसपा से नस्कासित पूर्ट जिलाद देश विजय वासकर की माता जी भी चुनाओ लड़ी थी जो की दित्या स्थान पर रही है यहां बात गौर करने वाली यह भी है पार्टी की मुख सेक्टर परवारी अपने ही छेतर में खुद 246 पूर्ट से ज़्याद नाला सके बर नस्कासित जिलाद देश दूसरे स्थान पर रहा जबकि 2022 में मायावति को परदा मुख्यमंती बनाने की जिम्मेदारी इनी सेक्टर परवारी के कंदे पर है अब देखना यह होगा बहुजर समाज पार्टी का सीजने तत इस पूरे प्रक्रण पर क्या कारवाई करता है क्या फुरुखबाल जिलाद देश नागे इंदरप